नितिस कुमार कभी भी एंडिय की और पल्टी मार सकते हैं लेकिन ये जितना आसान लग रहा है उतना आसान है नहीं नितिस को रोकने के लिए लालू परशाद यादों ने भी अपनी तयारी कर रखी है इसलिए चाहते हुए भी नीतिस कुमार ऐसा कर नहीं पा रहे हैं सायद इसलिए उनकी खीज रह रहकर बाहर आ रही है पुरी खबर बताएंगे इससे पहले मिरा नाम समीर हासिं है और आप देखना सुरू कर दिये हैं बिहार में उच प्लस देखें बिहार में कड़ाके कि ठंड के बीच राजनितिक पारा गरम हो गया है सियासी हलचल इतनी तेज है कि राजनितिक विसलेसक के भी यह अंदाजा नहीं लगा पा रहे है कि आखिर नीतिस के मन में क्या चल रहा है अभी तक ये तय माना जा रहा था कि नीतिस कुमार कभी भी एंडिये की ओर पल्टी मार सकते हैं लेकिन ये जितना आसान लग रहा है उतना आसान है नहीं नीतिस को रोकने के लिए लालू परशाद्यादों ने भी अपनी तयारी कर रखी है हो सकता है कि शायद लालू परशाद्यादों के बुने जाल की वज़ा से ही नीतिस को हैसला लेने में हिश्किचाहट हो रही हो जो उनके मन में बार बार आ रहा है नितिस कुमार ने पिछले दिनों जद्यू की कमान अपने हाथ में ले ली थी इसके बाद से ही राजनीति गलियारों में इस बात को लेकर चर्चा सुरू हो गया था कि आखिर नितिस कुमार करना क्या चाहते हैं ललन सिंग के राष्टिये अध्यक्षपद से हटने के बाद लालू परशाद्यादों भी सतर्ख हो गय थे क्यूंकि आरजेडी और जद्यू के बीच की कड़ी ललन सिंग ही थे इसके बाद ही ये तय माना जा रहा था कि नितिस कुमार बिहार में महागडबंदन को छोड़ कर इंडिये में जा सकते हैं नितिस कुमार चाहते हुए भी ऐसा कर नहीं पा रहा हैं सायद इसलिए नितिस कुमार की खीज रहरा कर बाहर आ रही है जदियू की राष्टिय कार्यकर्णी के बाद से बिहार में हर पल बदल रहे स्याक्सी समीकरण इस बात का संकित देराय की जदियू और आरजेडी में सब कुछ ठीक नहीं है गुरुवार को लादोपशाद यादो की बेटी रोहिनी के ट्वीट के बाद दोनों दलों के निताओं के बीच तना तरवजनिक हो गया था दरसल रोहिनी ने कविता सैली में लिखा था समाजवादी पुरोधा होने का करता वही दावा है हवावों की तरह बदलती जिसकी विचारधारा है इस ट्वीट पर नितिसकुमार ऐसा भरके की कैबिनेट मीटिंग भी बीच में ही छोड़ दी थी इससे पहले नितिसकुमार ने अपने एक सम्भोधन में परिवारबाद पर निशाना साधा था माना जा रहा था कि उनका सीधा इसारा आरजेडी की तरफ था आपका क्या मानना है कॉमेंट में जरूर हमें साजा करें बहुत बहुत धन्यवाद